इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ phonepe की transaction history kaise delete kare. दोस्तों, आपने यूट्यूब पर काफ़ी सारा वीडियो देखा होगा जिसमें बताया जाता है कि phonepe की history kaise delete किया जाता है और उसमें कंफर्म भी नहीं बताया जाता है। तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ ही सेकंड में मैं क्लियर करके बता दूंगा कि आप उसका हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, और आप कर भी सकते हैं तो कैसे डिलीट कर सकते हैं। इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना है। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो phonepe की हिस्ट्री डिलीट करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने phonepe ऐप को ओपन कर लेना है कुछ इस तरीके से। एंड ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का जो है इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब आपको बेसिकली करना क्या है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है इस तरीके से। स्क्रॉल करने के बाद नीचे में आपको जो है एक हिस्ट्री वाला यहाँ पे बटन मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। सिंपली आपको जो है इस हिस्ट्री वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब हिस्ट्री के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो है अभी तक के कितना पेमेंट किया है, सारा हिस्ट्री यहाँ पर शो हो गया हुआ है। अब इसको डिलीट करने के लिए आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। डिलीट करने के लिए आपको ऊपर में यहाँ पर जो है एक छोटा सा आई वाला बटन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सिंपली आपको इस आई वाले बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। अब आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा प्रोफाइल एंड पेमेंट का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। प्रोफाइल एंड पेमेंट के ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का जो है ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब आपको ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा माई phonepe प्रोफाइल, आप जैसे कि देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन यहाँ पर फिर से देखने को मिल जाएगा माई phonepe account डिटेल। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस फ़ोन पे जो है यहाँ पे माई phonepe अकाउंट डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह का तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब आप लोगों को करना क्या है दोस्तों, ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिला होगा चेंजिंग और डिलीटिंग डिटेल्स, यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का जो है डिलीटिंग डिटेल्स का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। अब आपको नीचे सबसे नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा can I deleted all my payment details on PhonePe, simply इस पर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर गौर से देखिए, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। आपको जो है यहाँ पर इंग्लिश में लिखा हुआ, तो इसको क्या करना है, आपको हिंदी करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है ट्रांसलेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ से जो है हिंदी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर देना है और यहाँ से कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर बोला है कि phonepe पर क्या मैं आपके पेमेंट की सारी जानकारी डिलीट कर सकता हूं कि नहीं। यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर अच्छे से पढ़ना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आरबीआई के मुताबिक क्या लिखा हुआ है कि आप किसी भी पेमेंट ऐप से यूजर्स ऐप से पेमेंट जानकारी डिलीट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। महत्वपूर्ण, phonepe पर आपकी पेमेंट की सभी जानकारी पूरी तरह से सुरक्षित है और इसे कभी भी तीसरे पक्ष के साथ शेयर नहीं किया जाएगा, ठीक है। यानी आरबीआई के कहना यह है कि आप जो है अपने transaction history को डिलीट नहीं कर सकते हैं, आरबीआई का ये जो है रूल है, ठीक है।
उसके अगेंस्ट आप नहीं जा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आरबीआई ये भी बोल रहा है कि आप अपने payment history को जो है सुरक्षित यहाँ पर पा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बोल रहा है किसी को आप शेयर नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये जो है आपको बता दिया हूँ कि आप किस तरीके से डिलीट कर सकते हैं। और मैं आपको बताया हूँ आप जो है phonepe से आप अपने transaction history को कभी भी डिलीट नहीं कर सकते हैं। डिलीट यहाँ पर होगा ही नहीं, जब तक आप अपने अकाउंट को भी डिलीट कर देंगे फिर भी आपका जो है payment history रहेगा ही। इस तरीके से आप यहाँ पर इस चीज़ को कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जोर से बताना, वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।